बिस्मिल्ला रख्मान रहीम, अस्सलाम उलेकुम, कैसे हैं, आप सब उमीद करती हूँ, आप सब बिलकुर ठीक ठाक होंगे, तो प्यारी प्यारी ममीज, आज आप लोगों के लिए बहुत बहुत इंफ्रमेटिव वीडियो लेकर आई हूँ, इस्पेशली वो जो के अभी न बहुत अच्छे से गुजर जाएंगी, और बचे जो हैं, वो आपके हेल्दी रहेंगे, जो लोग चैनल पे नियू है, चैनल को जली सिब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करीजिएगा, पहली राइमेडियो यहां मैंने स्टार्ट कर यह सारी अजवाइन डाल दूंगी, और इसकी एक पॉटली से बना लूंगी, आप लोग देख सकते हैं, आप लोग कपड़ा जो है, वो मलमल का कपड़ा यूस कर सकते हैं, जो के सौफ्ट हो, क्योंकि हमें इस पॉटली को बच्चे की स्किन पर यूस करना है, तो कपड़ आपने बहुत दिहान रखना है कि बिल्कुल सौफ्ट होना चाहिए, अब मैंने यह पे एक रबड की हल्प से जो है, वो इसको एक पॉटली बना लिया है, अजवाइन जो है, वो हमारे लिए बहुत फादेमन है, इसकी तासीर जो है, वो गरम होती है, यह सर्दियों में ब इसको मैंने गरम करने के बाद इस पॉटली को इस पे हलका हलका सा रखना है, इसको हलका सा गरम करना है, बहुत सादा हमने गरम नहीं करना, और बच्चे के सीने पे हमने से सिकाई करनी है, पसलियों पे सीने पे अगर उसके सीने में जो है वो जकडन है, नजला है, सीने में से खरखर की आवाजे आ रही हैं तो आप लोगों ने इस तरह से जवाइन का यूज करना है इसको फ्राइ पैन पे हलके से से शेकना है और बच्चे को रात में सोते टाइम जो है वो बच्चे को हलका हलका सा इससे उसकी सिकाई करनी है यह बहुत बहुत फाइदे मन्द है आपको एक रात में ही फर्क महसूस होगा यहां चलते हैं नेक्स्ट रेमिडी की तरफ यहां पर यह देखें मैं आपको आउल बनाना सिखा रही हूं सरदियों के लिए जो बच्चों के लिए बहुत बहुत ऐफेक्टिक होता है और यहां पर जो लोग जो गलतियां करते हैं को बच्चों के लिए यूज होने वाला ओल है वो किस तरह से बनाना है अब फ्राइपन में मैं सबसे पहले जो हूँ हाफ कप ओल ले रही हूं यह सर्सो का ओल है जो रेगुलर हम सर्सों का ओल उस करते हैं हमने वह ही लेना है यहां पर मैं तकरीबन साथ से आठ दाने इसम कि नहीं किया मैंने साब चीज़ें एक सार ढाल दी है आपने बहुत जादा । आपने बहुत जादा हाई-स्पीड पर नहीं पकाना वन्हा है यह लसन एक दम जल जाएगा और अई जिस तो आपने बिल्कुल आज पे इसको रखके छोड़ देना है और अथे से मिक्स कर देना है थोज़ देखेंगे कि तेल पकना स्टार्ट हो गया है और अब हमने यहां पर यह करना है कि इसको बहुत जादा नहीं पकाना इतना नहीं पकाना कि बिल्कुल जल जाए क्योंकि अपने रात को सोते टाइम जो है वो बच्चे की सीने पर पसली में पर कमर पर और इसके तलबों पे इसकी मालिश करनी है, यह आपको ठंड से बचाता है, और यह तेल बहुत बहुत फाइदे मत है हमारे न्यूमान बेबी के लिए, तो आपने यह ओईल जो है, वो जरूर बना के रखना है, और डेली इसका मसाज करना है, यह आज की थर्ड रेमेडी है, मैं आपको यह बताने लगी हूँ, अगर बचे को ठंड लग जाती है, बचे को फ्लू हो जाता है, इसके सीने में खर्खर की आवाजे आती है, तो उसके लिए छोटी से रेमेडी है, मगर बहुत वेक्टिव है, यहां मैंने एक जाइफल ली है, आप लोग देख सकते हैं, जाइफल, जो हम खानों में यूज करते हैं, उसको मैंने तोड़के थोड़ से गीला कर लिया है, यहां पे इसको अच्छे से गीला करने के बाद मैंने कोई भी हम पथर ले ले लें या कोई सिल्का बटा जैसे हमारे घुरों में होता है, उस पे आपने इसको अच्छे से रगड़ेंगे तो इससे यह होगा कि जो इसकी कुदर्ती, इसकी जो खुश्बू है वो बहुत स्ट्रॉंग होती है और वो इदम इन्हेंस हो जाएगी, हमें वो खुश्बू ही चाहिए, आपने इसको अच्छे से रगड़ने के बाद बच्चे के हातों पामों के नेल्स के उपर इसको लगाना है, इससे जो है बच्चे को सर्दी से बचाता है और यह इस चीज़ के लिए बहुत अफेक्टिव है खास तौर पर जब बच्चे को नजला होता है तो आपने दिन में तकरीबन दो दफ़ा जो है वो यह लाजमी करना है जाएफल को इस तरह से मसल क और आपने बच्चे के पामों और हातों के नेल स्पेस को लगा देना है इससे बच्चा जो है वो सर्दी से महफूज रहेगा और नजले में इसको बहुत बहुत अराम मिलेगा यह सारे टोटके जो हैं वो मैं खुद अपलाई कर चुकी हूँ इसलिए मैं आप लोगों के स जिससे बच्चे के लिए जो बच्चे के लिए नुकसांदे होती है बयां की चौति र grassy यह बहुत बहुत जबर्दस्थे में थे साथ necessity दो जल्दी लग जा था एं और नमूनी का शिकार स्पेश्लि डोबच्चे हो रहे होते हैं तो पर हो आप पने यह कर रहे हैं तो पह तो पहले चोटी से टिप आपको यह बता दूँ कि अगर बच्चों के पेट में दर्द है और बच्चा रो रहा है तो आपने पानी में मिलागी हींग पेट पर लगा देनी है और उसको किसी हल किसी गरम कपड़े को लेकर उसके पेट पर सिकाई करनी है तो इन्शाला जो है पेट का दर्ग बिल्कुल खतम हो जाएगा बहुत फाइदे मत होता है अब दूसरा में आप लोग को यहां ठंड से बच्चते के तरीके बता रही हूं तो मैंने यहां पेट हींग को गरम पानी में थोड़ी से हींग लिए मैंने यही इतनी से हींग काफी है हमारे लिए इ उसके लिए मैं रेमेडी बना रही हूं अब मैंने यहां पे इसको अच्छे से मिक्स करना है फिंगर से और इस पत्टे के ओपर इसका पूरा लेप करूंगी यह लोग देख सकते हैं से मैं फिंगर की है जो हींग है उसको मैंने पून में अच्छे से मैश किया है और आप जो है वो मैं इसको पान के पत्ते के ओपर लगाऊंगी हींग जो है ये ये भी बहुत बहुत एफेक्टिव है स्पेशली सर्दियों के मौसम में जो है बच्चे को हींग थोड़ी सी खिलाई भी जाती है लेकिन तरीका मैं आपको बता रही हूं ये सीने की जकड़न और पसलिया जो स्पेशली कहते हैं बच्चों की पसलिया चल रही है उसके लिए आपने सबसे पहली रेमिडी जो है वो थोड़ा सा ड्राय हो जाए क्योंकि बहुत जादा ठंड़ा अपने बच्चे के ऊपर कोई भी चीज नहीं रखनी है क्योंकि ये मैंने गरम पानी यूज किया है मगर फिर भी ये बच्चे के लिए नुक्सान दे हो सकता है तो मैं यहां 10-15 मिनिट के लिए इसको ऐसी करेंगे लेकिन अगर बच्चे की कंडिशन जादा खराब है उसके पसलियां चलने में अराम नहीं आ रहा तो आप फॉरन बच्चे को डॉक्टर के पास लेके जाएंगे आप बिलकुल भी देर ने ही करने ही उसके बाद आपने सेकेंड ऑप्शन जो अपनाना है वो डॉक इंफ्रमेटिव वीडियो के साथ तब तक रखिएगा अपना बहुत सारा ख्याल अला हाफिज